जब आप wordpress में website बनाते हैं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका होम पेज कैसा है जिसके साथ लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं। और उस केस के अंदर मोस्ट ऑफ द टाइम्स लोग क्या करते हैं, मार्केट प्लेसेस पे जाते हैं जैसे कि Theme Forest, और यहां पर जाकर के अलग-अलग जरूरत के हिसाब से थीम्स को परचेस करते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक यह है कि यहां पर आपको वन टाइम पांच हजार छह हजार रुपए तक देने होते हैं और हर साल रिन्यूअल का कॉस्ट भी, जो कि एक बिगिनर के लिए परफेक्ट सॉल्यूशन नहीं है। लेकिन मुझ जैसे लोग एक ही टाइप की थीम को अलग-अलग तरीके से कस्टमाइज करते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप ये मेरी website देखेंगे Blogging Voice डॉट कॉम, ये कंप्लीट ब्लॉग है, यहां पर ब्लॉग को डिजाइन किया गया है और यहां पर जो थीम यूज की है सेम थीम को मैंने यहां पर यूज किया है, जो कि मेरी बिजनेस website है जहां पर मेरे ऑनलाइन कोर्सेज सेल होते हैं। और सेम थीम को मैंने यूज किया है इस वाली साइट पे जहां पर सिर्फ और सिर्फ ब्लॉग पब्लिश होते हैं, लेकिन इसका होम पेज टोटली डिफरेंट है। So the summary here is कि आप कोई सा भी ब्लॉग को जैसा आप डिजाइन करना चाहते हैं वैसा कर सकते हैं। And the interesting part, free of cost में। जी हाँ गाइस, आपको कोई भी प्रीमियम Theme परचेस करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा तो एग्जाम्पल के लिए यहां पे जो आपको एक website दिख रही है जो कि एक अगली लुकिंग website है, जहां पर नीचे ब्लॉग पोस्ट है, ऊपर कुछ समरी है, इसको आप डायरेक्टली कन्वर्ट कर पाएंगे ऐसी website में जहां पर आपके ब्लॉग पोस्ट एक फीचर इमेज है, upcoming already publish blog post है, नीचे की तरफ लेटेस्ट ब्लॉग पोस्ट है, और ये सब कुछ डिजाइन किया है फ्री ऑफ कॉस्ट में। सो मेक श्योर इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। लेकिन अगर आपको wordpress में इंटरेस्ट है, अगर आप wordpress में ऐसे ही detail insight step by step सीखना चाहते हैं, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं नीचे टाइम स्टैम्प दे दूंगा तो आपको जिस एरिया में जंप करना है आप डायरेक्टली जंप भी कर सकते हैं। तो बिना किसी फर्दर डिले के चलता डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और फिनिश करते हैं ये एक डिटेल सेशन, कैसे होम पेज को एज अ ब्लॉग की तरह कस्टमाइज करें, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। जैसे कि आपको नजर आ रहा है दुनिया भर के जितने भी वेबसाइट्स है उसमें से 63% से ज्यादा वेबसाइट्स wordpress में हैं। तो आपको इंश्योर करना होगा कि आपकी website wordpress में रहे। अभी आपकी website ब्लॉगर में है, आप कोई अदर प्लेटफॉर्म यूज करते हैं, वहां से wordpress में कैसे डिजाइन करें, मैं आपको एक अलग से वीडियो सजेस्ट करूंगा Wordpress 0 to Hero, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेक श्योर आप उसको फॉलो करके आपकी website wordpress में लेके आए। तो एक बार आप wordpress में आ जाते हैं तो ऐसे हमारी website का बैकएंड दिखाई देता है, which is a wordpress का बैकएंड। और यहां पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप आपकी साइट को देख पाएंगे जो कि करंटली अभी ऐसी साइट है। इस साइट में ऑलरेडी मेन्यूज हैं, आपके भी ऑलरेडी मेन्यूज होंगे और सिमिलरली एट द बॉटम जाके आप देखेंगे तो ये कंप्लीटली साइट कुछ अगले लुकिंग website है। तो इस एरिया के अंदर गाइस जो स्टेप नंबर वन which is आपको एक फ्री का Theme इंस्टॉल करना है, क्योंकि सारा कस्टमाइजेशन हम जो करने वाले हैं वो करने वाला है using a GeneratePress theme. Remember GeneratePress का अपना एक फ्री वर्जन है और इसका प्रो वर्जन भी है। अगर आप इसकी कॉस्टिंग में जाके देखें तो इसका फ्री वर्जन आपके लिए 100% फ्री है, लेकिन इसका प्रो वर्जन आपको कॉस्ट करता है रफली सिक्सटी डॉलर के आसपास, जो कि आपको दिख रहा है सालाना। तो ये भी कहीं ना कहीं उसी प्रीमियम कैटेगरी की थीम की कैटेगरी में, राइट। लेकिन नहीं, हम इसका फ्री वर्जन यूज करेंगे और फ्री वर्जन से ही सब कुछ कस्टमाइज करेंगे। जी हाँ, प्रो वर्जन में आपको एडिशनल टेम्पलेट मिलेंगे, जिससे कि आप रेडीमेड टेम्पलेट इंपोर्ट कर सकते हो। ये एडवांटेजेस आपके पास हैं और ये भी आपको फ्री में मिल सकता है। अगर आप चैनल के रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपको ऑलरेडी आइडिया होगा कि अगर आप wordpress में website बना रहे हैं, अगर आप होस्टिंग परचेस कर रहे हैं तो I would highly recommend कि नीचे दी लिंक से आप होस्टिंगर से होस्टिंग परचेस करें, because ये मेरा एक रिकमेंडेड लिंक है। और नीचे जो स्पेशल लिंक है उसको क्लिक करके अगर आप होस्टिंगर के कोई सा भी प्लान में जाते हैं, स्पेशली अगर आप इनके शेयर्ड प्लान में जाते हैं, शेयर्ड होस्टिंग में, अगर आप इस पर्टिकुलर प्लान को परचेस करते हैं, चाहे वो प्रीमियम हो, सिंगल वेब होस्टिंग हो, डजेंट मैटर, अगर आपने नीचे के लिंक को यूज किया, अगर आप नई होस्टिंग परचेस कर रहे हैं, मिनिमम 12 मंथ का प्लान अगर आप परचेस कर रहे हैं, एंड then after आप यहां पर एक प्रोमो कोड यूज कर सकते हैं कॉल MRVYAS, और अगर आप ये प्रोमो कोड यूज करेंगे आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो अगर आपने इस लिंक से होस्टिंग को परचेस किया तो मेक श्योर आप blogging host dot com पे आए और यहां पर आकर के आपको गिफ्ट का सेक्शन दिखाई देगा, या फिर मैं लिंक नीचे दे दूंगा, उस लिंक पे क्लिक करके यहां पर एक गूगल फॉर्म है उसको फिल कर दें। तो यहां पर ये जो Theme है आपको जो दी जा रही है, यहां पर आप देखेंगे एक प्रीमियम wordpress की Theme आपको दी जा रही है विथ लाइसेंस की, तो ये सिक्सटी डॉलर आपका बच जाएगा और आपके पास एडवांस फीचर्स भी आ जाएंगे। सो, एक बार अगर आप इस प्रीमियम Theme को क्लेम करते हैं तो आपको अलग-अलग तरीके के एक्सेसेस और मिल जाते हैं। तो let's go back to the screen. So first of all आपको इस Theme को इंस्टॉल करके एक्टिवेट करना है। करना क्या होगा, आपको यहाँ पर जाना होगा अपीयरेंस में, इसके बाद आपको जाना है Theme में। Theme में जाने के बाद आपको यहाँ पे जनरेट प्रेस को सर्च करना है। जैसे कि मैंने कहा इसका फ्री वर्जन, प्रीमियम वर्जन के अंदर आपको एक प्लगइन मिलता है। अगर आपने बोनस क्लेम किया तो मैं आपको शेयर कर दूंगा, लेकिन उसके बजाय भी, उसके बगैर भी आप ये सारा काम कर सकते हैं। That is the objective. यहाँ पर आने के बाद आपको सबसे पहले इसको इंस्टॉल करना है। जैसे आप इंस्टॉल करेंगे तो जनरेट प्रेस Theme के जितने भी स्ट्रक्चर, उसका जो बैक एंड सिस्टम है, वो सब कुछ आपकी website पे अप्लाई हो जाएगा। तो मैं इसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट करूंगा और जैसे कि आपको दिख रहा था पहले हमारी साइट ऐसे दिख रही थी, लेकिन अगर आपने जनरेट प्रेस का फ्री वर्जन इंस्टॉल किया, अगर आप इसको रिफ्रेश करते हैं तो आपको नजर आ रहा है अभी साइट का लुक एंड फील कुछ ऐसा बन चुका है। यहाँ पर कंटेंट है, इसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पूरी तरीके से ब्लॉग पोस्ट भी यहाँ पर वन बाय वन दिख रहे हैं। लेकिन हमारा ऑब्जेक्टिव है इस पेज को और ज़्यादा लुक्रेटिव बनाना, और कैसे बनाएंगे हम, यूजिंग this thing कि हम कुछ इस तरीके का पेज डिजाइन करेंगे बाय the end, जिससे कि हमें साइट का लुक, फील, स्ट्रक्चर सब कुछ ज़बरदस्त दिखाई दे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वन बाय वन। उसके लिए जैसे आप इस Theme को इंस्टॉल करते हैं, जनरेट प्रेस का एक अलग से ब्लॉक्स डिजाइन किया हुआ है जिसका नाम है generateblock। तो आपको एक और प्लगइन ऐड करना है, ऐड न्यू प्लगइन पे जाना है, उसको सर्च करना है यहाँ पर generateblock। तो जैसे आप डालेंगे यहाँ पे generateblock, तो ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पर एक तरीके का ब्लॉक एडिटर दिखाई देता है जिसके 2 लाख से भी ज़्यादा इंस्टॉलेशंस हैं। आपको इसको इंस्टॉल करना है। तो बहुत सारे लोग एलिमेंटोर का यूज़ करते हैं जो कि ड्रैग एंड ड्रॉप बिल्डर हैं, लेकिन ये सब कॉस्टली चीज़ें हैं, आपकी साइट की स्पीड को भी डाउन कर देते हैं। तो क्यों ना एक ऐसी चीज़ यूज़ की जाए जो जनरेट प्रेस के साथ सबसे ज़्यादा कॉम्पेटिबल है उसी के लिए डिज़ाइन की गई है और इसको आप अलग-अलग थीम के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको यूज़ करेंगे, साइट की स्पीड परफेक्टली बैलेंस रहेगी, पेज भी क्विकली लोड होगा। तो जैसा आप इसको करते हैं आपकी साइट पे आ जाता है generateblock. एक छोटा सा ओवरव्यू, generateblock के अंदर हमारे पास ये आपको जो छह चीज़ें दिख रही है, आप इन छह चीज़ों को यूज़ करके कैसा भी पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। एक है कंटेनर, ग्रिड, हेडलाइन लिखनी है, बटन बनाने हैं, क्वेरी लूप सबसे ज़्यादा हम जो यूज़ करने वाले हैं, और इमेज। तो चलिए शुरुआत करते हैं अब इसका यूज़ कैसे करना है। तो एग्जाम्पल के लिए हमारा ऑब्जेक्टिव है हमें ऐसी साइट को डिजाइन करना है, ओके। और ये सब एग्जिस्टिंग हमारी साइट के ब्लॉग पोस्ट है और इसके बाद हमने ये पेज को डिजाइन किया है। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले ये है हमारी साइट का एक पेज। तो हम आएंगे यहाँ पर वेबसाइट पे और आपको यहाँ पर दिख रहा है पोस्ट के साथ में यहाँ पे ऑल पोस्ट में अगर आप जाके देखेंगे तो जितने भी ब्लॉग पोस्ट ऑलरेडी पब्लिश्ड है वो यहाँ पर दिखाई देते हैं। लेकिन हमें डिजाइन करना पेज, तो हम जाएंगे पेज में और क्लिक करना है आपको ऐड न्यू पेज पे और इस पेज को एक नाम दे देते हैं, जैसे कि हम बता रहे हैं Blogging का होम पेज, ओके, ताकि हमें याद रहे कि क्या है। इसको करने के बाद में अभी यहाँ पर हम उस पेज को डिजाइन करेंगे। उसके लिए आपको यहाँ पर दिख रहा है ये जो generateblock है वो उससे आया जो हमने प्लगइन इंस्टॉल किया। तो मेक श्योर आपका प्लगइन इंस्टॉल्ड हो, अदरवाइज ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा। तो सबसे पहले हमें जाना है यहाँ पर, ये जो आइकन दिख रहा है डॉक्यूमेंट ओवरव्यू, उसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लिस्ट व्यू में इसके जितने भी एलिमेंट्स है वो यहाँ पर दिखाई देंगे जो भी हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, एडिशन करते हैं। तो सबसे पहले आप जब इसको यहाँ पे प्लस आइकन पे क्लिक करते हैं, अगर आप इसको ब्राउज ऑल पे क्लिक करेंगे तो ये जो आपको दिख रहा है ये generateblock से आ रहा है जो कि प्लगइन इंस्टॉल किया है, और ये जो बाकी के ऑप्शंस दिख रहे हैं जो आपके wordpress के डिफॉल्ट है जिसको हम टच नहीं करेंगे। तो सबसे पहले जब भी आपको कुछ डिजाइन करना है तो यहाँ पर एक कंटेनर की जरूरत पड़ती है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना है and then after browse all पे जाना, और ये जो है यहाँ पर आपको सबसे पहले कंटेनर को चूज करना है जिससे हम एक कंटेनर बनाएंगे और उस कंटेनर के अंदर सब कुछ डालेंगे। अभी उसी कंटेनर में सबसे पहले हमें क्या करना है, अगर आप हमारे पर्टिकुलर इस चीज़ को जाके देखते हैं तो ये है क्या, अगर आप इसको जाके देखें ये जो डिज़ाइन है वो डिज़ाइन में है क्या, ये ब्लॉग है, ये ब्लॉग है, और यहाँ पर दो सेक्शंस हैं, लेफ्ट सेक्शन राइट सेक्शंस। तो हमने इसके अंदर बनाए हैं ग्रिड, यह है पहला ग्रिड और ये दूसरा ग्रिड। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर से ब्राउज ऑल पे जाएंगे और आपको यहाँ पर दिख रहा है कंटेनर के साथ साथ एक ग्रिड का ऑप्शन है, तो आपको ग्रिड पे क्लिक करना है। जैसा आप ग्रिड क्लिक करेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कितने ग्रिड चाहिए, दो चाहिए, तीन चाहिए चाहिए तो हमारे हिसाब से हमको चाहिए टू, तो मैं टू पे सेलेक्ट करूंगा। अभी ये है यहाँ पे, ये है यहाँ पे, यहाँ पर हमारा बड़ा सा फीचर इमेज लगेगा और यहाँ पर ये छोटे वाले बाकी सब। तो इसके लिए सबसे पहले आपको इसको सेलेक्ट करना है, या फिर इस पर्टिकुलर चीज़ को सेलेक्ट करने के बाद में, या फिर आप इस पूरे कंटेनर को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर ये वाला जो सेक्शन है उसको यहाँ पर ओवरव्यू पे जाए तो अभी आपको दिख रहा है ये हमारा एक कंटेनर, इस कंटेनर के अंदर हमने एक और कंटेनर, मतलब दो कंटेनर ये एडेड है और ये हमारा ग्रिड। अगर आप ग्रिड पे सेलेक्ट करते हैं, लेआउट पे जाते हैं, अगर यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी कर देते हैं तो आपको नजर आएगा कि इसके बीच में सिक्सटी का गैप है। That means कि फर्स्ट और सेकंड के बीच में हमने सिक्सटी का गैप रखा है, तो हमने गैप क्रिएट किया। क्यों? क्योंकि हमें ऐसा गैप चाहिए जिससे कि ये थोड़ा सा गैप क्रिएट हो। ओके, now अभी बारी आती है कि यहाँ पर एक ब्लॉग को ऐड करना या फिर पोस्ट को ऐड करना। आखिरकार इसको करेंगे कैसे? ओके, तो जैसे हमने यहाँ पे स्पेसिंग किया सिक्सटी सिक्सटी का स्पेसिंग, अभी सबसे पहले यहाँ पर हम एक फीचर इमेज ऐड करेंगे। इसके लिए आपको इस आइकन पे क्लिक करना है, इसके बाद में प्लस आइकन पे जाना है, क्वेरी लूप पे जाना है एंड मेक श्योर आप ब्लैंक टेम्पलेट को चूज करें। अब इससे क्या होगा, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर हमें बोल रहा है कि अभी आप पोस्ट के अंदर जो भी आपको लगाना है, ये पोस्ट का एक स्ट्रक्चर बन गया, इसके अंदर आप ब्लॉग पोस्ट दिखा सकते हो, that is a query loop. तो इसके लिए आपको पोस्ट के सेक्शन में जाना है। अभी आखिरकार इसमें ऐड क्या करना है, पोस्ट में क्या क्या होता है, इमेज होता है, टाइटल होता है, तो फिर से हम प्लस पे आइकन पे क्लिक करेंगे एंड then after हम चूज करेंगे इमेज। इमेज जैसे आप चूज करेंगे यहाँ पर आपको कोई इमेज अपलोड नहीं करना, हम ऑटोमेटिकली पुल करेंगे। कैसे? आपको राइट हैंड साइड में आना है, इनेबल डायनेमिक डेटा पे जाना है, करंट पोस्ट और इमेज सोर्स के अंदर हमें टाइप कर देना है फीचर इमेज। तो जैसा फीचर इमेज करेंगे हमारी वेबसाइट की सारी की सारी फीचर इमेज यहाँ पे आ जाएगी और आप इसको सेव ड्राफ्ट पे जाएंगे। लेकिन जैसे कि हमने कहा हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर first image, only first image, okay, क्योंकि इतनी ज़्यादा इमेजेस नहीं चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले वापस जाएंगे ग्रिड पे और उससे भी ऊपर जाएंगे क्वेरी लूप में। इस क्वेरी लूप में कितना कंटेंट आपको दिखाना है, तो पोस्ट पर पेजेस को हम वन कर देंगे। जैसा वन करेंगे सिर्फ और सिर्फ एक इमेज दिखाई देगी, उसके अलावा कोई नहीं। फिर मैं सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर इस तरीके से हमने एक फीचर इमेज को यहाँ पर ऐड कर दिया। अभी आप बोल रहे हो भाई इमेज तो दिख नहीं रही है, क्यों? हो सकता है कि साइट का जो पहला ब्लॉग पोस्ट है उसके पास कोई फीचर इमेज होगी नहीं। तो हम फटाफट से जाके देखते हैं और यहाँ पर पोस्ट में जाके देखेंगे, ऑल पोस्ट में आपको जाके देखना है, आपको पता लगेगा ये हेलो वर्ल्ड का है जिसके अंदर ऑब्वियसली कोई इमेज नहीं है, तो मैं इसको ट्रैश में डाल देता हूँ। तो अभी की बार अगर हम जाकर के इस पेज को रिफ्रेश करेंगे, which is this one, हमने इसको सेव कर दिया। अगर आपकी बार रिफ्रेश करेंगे आपको नजर आएगा पहला ब्लॉग पोस्ट जो भी होगा उसकी जो फीचर इमेज होगी वो यहाँ पर दिखाई देगी। तो यहाँ पर पहली इमेज आ चुकी है, क्लियर। Now इसी इमेज के नीचे हमें क्या करना है, हमें अगर आप यहाँ पे देखेंगे एक चाहिए टाइटल, एक चाहिए एक्सर्प्ट, तो ये दो चीज़ें यहाँ पर दिखानी है। उसके लिए हमें क्या करना है, वापस से इसमें आना है और ये वाला जो कंटेनर था हमने चूज किया था पोस्ट के अंदर इमेज, अब इमेज के बाद इसमें हमें कुछ और ऐड करना है और वो ऐड कैसे करेंगे, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं इसी के साथ, ओके, इसी में आप क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर ऐड टू कंटेनर, तो सेम कंटेनर के अंदर प्लस का आइकन आएगा, आपको इसको क्लिक करना है और अब की बार हमें चाहिए वो चाहिए हेडलाइन, ओके, या फिर हेडिंग। तो यहाँ पर मैंने हेडलाइन चूज किया। नाउ इस हेडलाइन में दिखाना क्या है, तो जैसे आप हेडलाइन को सेलेक्ट करेंगे, इनेबल डायनेमिक डेटा, और हमें क्या चाहिए हेडलाइन में, हमें चाहिए यहाँ पर भाई टाइटल, जो भी हमारे ब्लॉग पोस्ट का टाइटल हो वो यहाँ पर दिखाई दे। अब उस टाइटल को आप फर्दर कस्टमाइज कर सकते हैं। कैसे कस्टमाइज करना है, एग्जाम्पल के लिए ऊपर की तरफ जा सकते हैं, आप टाइपोग्राफी में जा सकते हैं, मिडिल में सेट करना है, इसका फॉन्ट साइज क्या करना है। एग्जाम्पल के लिए मुझे रखना है सिर्फ ट्वेंटी, तो मैं ट्वेंटी करूंगा या फिर मैं रखूंगा थर्टी, तो यहाँ पर थर्टी इसकी साइज होगी, ओके। सिमिलरली इसको हमें बोल्ड करना है, क्या करना है, ये सारे के सारे ऑप्शंस आपको कलर, लेआउट सब कुछ दिखाई देगा। ऐसा एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पर आता हूँ टाइपोग्राफी के अंदर, यहाँ पर नीचे की तरफ जाएंगे कलर में, और कलर के अंदर मान लो टेक्स्ट का कलर मुझे कुछ इस टाइप का करना है, ब्लू टाइप का कुछ इस टाइप का करना है, तो I can make a changes with that, okay. Similarly अगर आप इसको बोल्ड बनाना है, आइकन इसके साथ ऐड करना है, तो ये सारे कस्टमाइजेशन के फीचर नॉर्मली जैसे होते हैं वैसे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो अभी के लिए मैं इसको एज is रखता हूँ, कोई भी ज़्यादा हम चेंजेस नहीं करेंगे, ओके।
नाउ इसके नीचे हमें दिखाना है एक्सर्प्ट, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन। तो वो कैसे दिखाएंगे? सेम चीज आपको फिर से इस कंटेनर को प्लस आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक करना है एंड then after अगर आप फिर से जाएंगे यहाँ पर हेडलाइन के अंदर, तो अब की बार एक नया पैराग्राफ क्रिएट होगा जो कि इसके नीचे है और इस पैराग्राफ को आप क्लिक करेंगे तो इसका भी आप डायनेमिक एलिमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको फिर से इनेबल डायनेमिक एलिमेंट पे आना है, करंट पोस्ट और अब की बार एक्सर्प्ट रखना है, लेकिन 100 की बजाय हम रखेंगे सिर्फ 20। तो यहाँ पर 20 दिख रहा है, लेकिन इसका फॉन्ट बहुत ज़्यादा है। आप ऊपर की तरफ चले जाएं, यहाँ पर जो आपको फॉन्ट साइज दिख रहा है उसको आप 15 कर दें या फिर जो भी आपको सही लगता है। एग्जाम्पल के लिए मैंने 15 किया तो एक छोटा सा फॉन्ट साइज आ गया। लेकिन अगर आपको रीड और रीड मोर का बटन चाहिए नहीं चाहिए, आप स्क्रॉल करें नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको दिख रहा है यूज डिफॉल्ट मोर लिंक, आप इसको डिसेबल कर दें और सेव ड्राफ्ट पे क्लिक। तो कुछ इस तरीके से हमने ये वाला सेक्शन डिजाइन किया है। नाउ इसके नीचे हमें बटन ऐड करना है। सेम चीज आपको सेम कंटेनर पे क्लिक करना है, प्लस का आइकन पे जाना है और अब की बार हमें वही जनरेट प्रेस का एक चौथा ऑप्शन जो दिख रहा है बटन, उसको सेलेक्ट करना है। आपने बटन सेलेक्ट किया, बटन आ गया। अब इस बटन के साथ क्या करना है, उसको भी इनेबल कर दो और करंट पोस्ट के साथ में इसको लिंक कर दो। तो अगर मैं पोस्ट के साथ में अगर लिंक करूं, यहाँ पर जैसे एग्जांपल के लिए ये वाला जो हमारा बटन है इसी को मैं करंट ब्लॉग पोस्ट के साथ में लिंक करता हूँ और इसका सोर्स तो हम छोड़ देते हैं और लिंक सोर्स के अंदर यहाँ पर सिंगल पोस्ट करके मैं सेव ड्राफ्ट पे क्लिक कर दूँ। तो कुछ इस तरीके से हमने ये वाला सेक्शन डिजाइन कर दिया। ओके, जहाँ पर आपको टाइटल दिख रहा है, अगर आपको कोई भी चेंजेस करना है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, फॉन्ट साइज को चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का वेट हम बोल्ड कर सकते हैं और जो भी आपको चेंजेस करना है कस्टमाइजेशन के ऑप्शन, कलरिंग के ऑप्शन आपको राइट हैंड साइड में दिखाई देंगे। तो इस तरीके से हमने लेफ्ट हैंड साइड वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। अभी बारी है ये वाले सेक्शन की। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें दिख रही है और हम मैंने क्या किया, ये जो कंटेनर है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। जैसे पहले एक को हमने दो में डिवाइड किया, अभी जो सेकंड वाला है उसको हम डिवाइड करने वाला है किसमें, दो के अंदर। कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको वापस आना है और ये वाला जो सेक्शन है, ये जो हमारा कंटेनर है या फिर इस कंटेनर को जो आप देख रहे हैं उसको आपको सेलेक्ट करना है, which is this container. Okay, और इस कंटेनर के अंदर हम फिर से ग्रिड बनाएंगे। ओके, तो वो कैसे ग्रिड बनाएंगे, सिंपल सी चीज़ है कि हम यहाँ पर जाएंगे प्लस के आइकन पे और यहाँ पर जाएंगे ग्रिड में और अब की बार हम बनाएंगे यहाँ पे दो ग्रिड। तो ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया। ओके, now left वाले के अंदर हम फिर से हमारी पोस्ट, जितने भी पोस्ट हैं उन सबकी इमेजेस ऐड करेंगे जैसा कि हमने पहले की तरफ किया है। तो हम फिर से इसको सेलेक्ट करेंगे। Okay, then will go back और इसके बाद में प्लस आइकन पे क्लिक करके क्वेरी लूप करेंगे, जिससे कि हम यहाँ पर फिर से लेने वाले हैं ब्लैंक टेम्पलेट। ओके, और उसी ब्लैंक टेम्पलेट के अंदर मतलब ये क्वेरी लूप आ गया, उसके अंदर एक ग्रिड आ गया, उसके अंदर पोस्ट। तो अभी हमें पोस्ट की जैसे हमने यहाँ पे इमेज पिक की वैसे इमेज यहाँ पे पिक करनी है। और वो कैसे करेंगे, अगर मैं इसको कॉपी कर देता हूँ या फिर यहाँ पे चलिए इस पे प्लस करते हैं वापस, और इसके बाद में जाएंगे हम सीधा वापस से इमेज, और एक बार इमेज आने के बाद इनेबल डायनेमिक डेटा, और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है यहाँ पर करंट पोस्ट है, इमेज सोर्स है, यहाँ पर आएगा फीचर्ड इमेज। ओके, तो आपको सारे हमारे ब्लॉग पोस्ट के इमेजेस यहाँ पर नजर आ रहे हैं। ओके, Now make sure इसमें बहुत सारी इमेजेस आ चुकी है, तो हम इस इमेज को क्वेरी लूप में जाएंगे और हम करेंगे भाई सिर्फ तीन और चार दिखाई दे। तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया थ्री, तो सिर्फ थ्री इमेजेस दिखाई देगी। ओके, now similarly अगर आपको लगता है ज़्यादा है आप फोर कर सकते हैं इसके साथ लेवल अप करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे फोर चूज़ किया, हमारे फोर ब्लॉग पोस्ट की इमेजेस आ गई। ओके, हम इसका अलाइनमेंट और भी करेंगे। सिमिलरली हम सेकंड वाले ग्रिड को सेलेक्ट करेंगे, इसके अंदर भी हम ग्रिड बनाएंगे। कैसे, जैसा हम पहले के लिए बना रहे हैं, यहाँ पर ग्रिड पे बनाएंगे, ब्लैंक को सेलेक्ट करेंगे एंड then after ये जो ग्रिड बनाए उसी के अंदर ग्रिड ये है, इसी के अंदर पोस्ट टाइटल है। तो अभी इसके अंदर हमें क्या चाहिए, हेडलाइंस चाहिए। ओके, तो मैं यहां पर सेलेक्ट करूंगा और इसके बाद मैं इसके अंदर जाकर के चेंजेस करूंगा डायनेमिक डेटा में, और मैं बोलूंगा कि अब की बार मेरे करंट ब्लॉग पोस्ट का टाइटल आ जाए। तो हम नीचे की तरफ जाएंगे और आपको जो भी करंट ब्लॉग पोस्ट से रिलेटेड जो भी चीज़ें देखने को मिलेगी, जैसे अब की बार फीचर इमेज है तो हम फीचर इमेज नहीं ले रहे हैं, हम ले रहे हैं पोस्ट का टाइटल। ओके, तो यहाँ पर ये जो पोस्ट है तो मेक श्योर आप सेलेक्ट करें यहाँ पर हेडलाइन। ये हेडलाइन आने के बाद में इस हेडलाइन का डायनेमिक डेटा आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से वापस जा करके टाइटल। तो आपको नजर आ रहा है यहाँ पर टाइटल, सभी ब्लॉग पोस्ट का अपना अपना टाइटल आ गया। और सिमिलरली अगर हमने यहाँ पे चार यूज किए तो ये भी क्वेरी लूप के अंदर आपको जा करके फोर सेलेक्ट करना है and then you can see कि अभी ये अलाइन हो जाएगा चार के साथ में। जैसे हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया four which is this one, जो कि ये क्वेरी लूप है, हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे फोर पेजेस को ऐड किया एंड सेव ड्राफ्ट। ऑब्वियसली इनका साइज ज़्यादा है इसलिए ज़्यादा डे लेंथ एक्सटेंड कर रहा है, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे एंड then हम जाएंगे यहाँ पे इसके टाइपोग्राफी में which is this one. Okay, and then make sure आप जा करके इसका साइज चेंज कर दें, बारह कर दिया मैंने, या फिर फिफ्टीन कर दिया, ओके, या फिर एटीन कर दिया, या फिर एटीन कर दिया। ओके, तो इससे हमारे पास ये फोर है और यहाँ पे फोर इमेजेस है। ऑब्वियसली इमेजेस ज़्यादा एक्सटेंड हो रही है तो हम इसको भी ट्वेंटी कर सकते हैं। ओके, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आ गया पोस्ट का टाइटल और यहाँ पर आ गया इमेज। रिमेंबर अभी भी हम इसको अलाइन करेंगे। इसके बाद हम एक और ऐड करेंगे विच इज़ अ डेट. तो मैं इसी को यहाँ पे जाता हूँ एंड then after इसी को डुप्लीकेट करता हूँ और अब की बार ये जो पहला वाला है, जो टाइटल तो टाइटल रहने देता है, लेकिन पहला वाला जो है विच इज़ दिस एरिया, उसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आएंगे, टाइटल के बजाय हम देंगे पोस्ट का डेट। तो अभी आपको नजर आ रहा है यहाँ पर डेट, यहाँ पर ये, और इसको सेव ड्राफ्ट पे क्लिक, राइट। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको डिजाइन किया। अभी इसको थोड़ा सा अलाइन करेंगे। अलाइन कैसे करना है, आपको सिंपल सी चीज़ है कि ये हमारा कंटेनर है, right, this is the container, और इसी कंटेनर के अंदर हमने दो ग्रिड बनाए, ग्रिड वन और ग्रिड टू। तो मैं ग्रिड वन को सेलेक्ट करूंगा और थोड़ा सा गैप दे दूंगा, तो आपको दिख रहा है ग्रिड वन और ग्रिड टू के अंदर गैप क्रिएट हो गया। सिमिलरली ग्रिड वन के अंदर हमारे पास जो इमेजेस है, आपको इमेज को सेलेक्ट करना है, स्पेसिंग के सेक्शन में जाना है और बॉटम के अंदर हम दे देते हैं स्पेस टेन का। तो आपको नजर आ रहा है स्पेस क्रिएट हो रहा है, अभी आ गया टेन। ओके, क्लियर। कुछ इस तरीके से हमने स्पेस बनाया, तो अब ये थोड़ा अलाइन हो गया है। अब की बार ये अलाइनमेंट हमें थोड़ा यहाँ पे एक्सटेंडेड हो गया है, तो इसको और अगर आपको कम करना तो ऑब्वियसली हम यहाँ पे चार ब्लॉग पोस्ट की बजाय इसको और भी कम कर सकते हैं, यहाँ पे पैडिंग मार्जिन दे करके। बट अल्टीमेटली अभी के लिए मैं क्वेरी लूप में जाऊंगा एंड then जा करके इसको थ्री में कन्वर्ट कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने जैसे थ्री में कन्वर्ट किया, यहाँ पर थ्री आ गया। सिमिलरली ये वाला सेक्शन है, हम इसको सेलेक्ट करेंगे और इसको भी थोड़ा सा हम मैनेज करेंगे। कैसे, एग्जाम्पल के लिए मैं वापस से क्वेरी लूप में आता हूँ और इसको भी थ्री करेंगे ताकि एज is वो हो, राइट। तो यहाँ पे थ्री और यहाँ पर थ्री, सॉर्टेड। नाउ इसके बाद में हम इसको थोड़ा सा स्पेसिंग को कम करना है तो हम यहाँ पर जाएंगे इसके पोस्ट के टाइटल पे या फिर पोस्ट के डेट पे और जाके आपको स्पेसिंग के सेक्शन में जाना और ये जो नीचे की तरफ ट्वेंटी दिया है इसको टेन कर दो, तो थोड़ा गैप कम हो गया, ओके। या फिर जो भी आपको अलाइनमेंट सही लगता है आप कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने ये किया। सिमिलरली इनका कलर आपको चेंज करना है, मेक श्योर आप यहाँ पर आ जाएं और then after यहाँ पर आपको जो टाइपोग्राफी दिख रहा है, कलर दिख रहा है, यहाँ पर जाके जो भी चेंजेस करना है you can do that. Example के लिए मैं इसको करता हूँ ये वाला और सेम कलर हम चूज़ करेंगे सेकंड वाले के लिए, तो मैंने ये चूज़ कर दिया। Then after मैं इसको सेलेक्ट करूँगा विच इज़ दिस पार्ट, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ से लेआउट्स को भी कंट्रोल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे टाइटल पे जाऊँगा, यहाँ पर टेक्स्ट के कलर पे जाऊँगा और इसका भी मान लो कि मैं सेम कलर चूज़ करता हूँ, तो कुछ इस तरीके से हमने कलर डिज़ाइन कर दिया है। ऑब्वियसली टाइपोग्राफी में बहुत सारा ऑप्शंस है, अगर आप इसको बोल्ड करना चाहें make sure you can make it bold. Font की साइज़ को कम करके आप यहाँ पे फिफ्टीन कर सकते हैं, तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा, या फिर सिक्सटीन मैंने किया या फिर सेवनटीन किया, ओके। मेक श्योर सब कुछ प्रॉपरली अलाइंड हो। तो यहाँ पर मैंने सेवनटीन किया। सिमिलरली मैं इसका भी साइज़ वही करूँगा, यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ है इसको मैं फिफ्टीन कर देता हूँ। एंड then ये जो इमेजेस हैं इसकी मैं पैडिंग को इंक्रीज़ कर दूँ, जैसे तो मान लो कि यहाँ पे तीन है, इन तीनों को अगर आपको सेलेक्ट करना है आप इमेजेस पे आ जाएं एंड then after आप मेक श्योर करें यहाँ पे बॉटम में पैडिंग क्रिएट हो, जैसे एग्जांपल के लिए फाइव का मैं पैडिंग रखता हूँ तो ये थोड़ा आ, लंबा हो जाएगा, राइट। तो समथिंग लाइक टेन का पैडिंग, यहाँ पर तीन block post and then after इन तीनों को भी हम वापस से एक्सटेंड करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ एंड then after ये वाला जो एरिया है पोस्ट डेट और ये जो ग्रिड है, एंड मेक श्योर हम लोग क्वेरी लूप में जाएंगे एंड ग्रिड के व्यू में जाएंगे एंड पोस्ट के डेट के अंदर जाएंगे एंड then after यहाँ पर स्पेसिंग देंगे, या फिर हम्म, तो यहाँ पर दे देते हैं टेन का स्पेसिंग कुछ ऐसा, या फिर हम दे देते हैं ट्वेंटी का स्पेसिंग, ओके, तो ये अलाइनमेंट हमें वन बाय वन करना होगा, बट अभी के लिए मान लो कि मैं इसका थोड़ा और से वापस बढ़ा देता हूँ ताकि थोड़ा प्रॉपर अलाइन हो जाए। तो मैं यहाँ पे फोर रखता हूँ ताकि हम इवन दो थोड़ा स्पेसिंग कम भी कर देंगे तो सही विजिबिलिटी आएगी। तो ये मैंने किया, इमेज पे मैं गया, इसके बाद ये जो स्पेसिंग है इसको हम फाइव पे ला करके रख देते हैं, okay, so this look like this, या फिर इसको हम फोर कर देते हैं या फिर थ्री कर देते हैं, तो स्पेसिंग थोड़ा कम हो जाएगा। Now down to this part again हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा क्वेरी लूप, इसको भी चार करना होगा ताकि ये चारों चार डिटेल यहाँ पर आए। तो now little bit more align, right. तो अब की बार हमें ये दिखाई दे रहा है, इन दोनों का स्पेसिंग हमें अगर कंट्रोल करना है तो हम यहाँ से जाएंगे ग्रिड पे, ओके, और यहाँ पर जाएंगे कंटेनर पे। तो ये जो कंटेनर हमें दिख रहा है उस कंटेनर के जो लेआउट के सेक्शन में जो हम जाते हैं या फिर ब्लॉक की सेटिंग में, तो फिफ्टी फाइव की बजाय हम इसको थोड़ा सा कम करके थर्टी थ्री कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा अलाइन हो गया इसके साथ में, थोड़ी स्मॉलर साइज की इमेज है। And now this image will be also added. तो यहाँ पर आने के बाद मैं वापस से क्वेरी लूप में जाऊँगा, ये फोर ही है, ओके, एंड now इस वाले की साइज़ को हमें अलाइन करना होगा। तो पोस्ट का जो डेट है उसको थोड़ा सा स्पेसिंग ऊपर से हम हटा देते हैं ताकि प्रॉपरली अलाइन हो जाए। और then after इसके नीचे जो है विच इज़ पोस्ट का टाइटल, इसमें भी जाके देखेंगे, पोस्ट डेट में भी जाके देखेंगे, तो ये प्रॉपरली अलाइंड है। हमें बस इमेज की साइज़ को थोड़ा बढ़ाना है ताकि वो उसके साथ आ जाए, ओके। तो लेट्स सी कि हम यहाँ पर थोड़ा सा फाइव कर दें या फिर सेवन, एट, ओके, नाइन और टेन। तो अल्टीमेटली ये थोड़ा प्रॉपरली अलाइन दिख रहा है, देन सेव ड्राफ्ट। तो बस ये काम हमें करना है। Now let's see कि हमारा पेज कैसा दिख रहा है। आप यहाँ पर जाके प्रीव्यू इन टैब पे जाके क्लिक करेंगे, लेट्स सी कि हमारा पेज कैसा डिजाइन हो रहा है। तो अभी के लिए बेटर नॉट बैड, ओके। बस यहाँ पर इमेज शायद नहीं होगी, इसकी वजह से यहाँ पे नहीं आ रही है। तो ठीक है, इस तरीके से हमें कुछ चीज़ें दिखाई दे रही है। बट अगर इसमें आपको थोड़ा सा बहुत चेंजेस करना है साइज में, अलाइनमेंट में, यू कैन डू दैट. जैसे एग्जांपल के लिए इसको अगर थोड़ा सा राइट में स्लाइड करना है, which is like this, okay, और यहाँ पर हमें राइट साइड बार दिख रही है हमारी साइड में, उसको हमें हटाना है तो फटाफट से हम डैशबोर्ड पे जाएंगे, ओके। मेक श्योर डैशबोर्ड में जाने के बाद में जो विजिट्स होंगे जो हमारे थीम के कस्टमाइजेशन में होंगे, तो आपको अपीयरेंस में जाना है, कस्टमाइज में जाना है, एंड देन आफ्टर आपको जो विजिट्स दिख रहे हैं उन विजिट्स को डिसेबल करना है, which is this one, okay. तो हम कस्टमाइज में जाएंगे एंड देन आफ्टर आपको यहाँ पर नजर आ रहा है विजिट्स, और ये जो विजिट्स जो आपको राइट हैंड साइड बार में दिख रहे हैं इसको जा करके आपको हटाना है तो आप रिमूव कर सकते हैं, अगर आपको रखना है you can do that, but it is down to us कि हमें क्या विजिट रखना है, कितने विजिट्स रखना है, नहीं रखना है। बट आइडियली हम होम पेज पे विजिट को रिप्लेस करेंगे एट द एंड जाके। तो अभी के लिए ऐसा कुछ हमारा पेज दिखाई दे रहा है। उसके लिए आपको कस्टमाइज पे आना है, लेआउट पे आना है, एंड देन आफ्टर आपको दिख रहा है साइड बार। इस साइड बार को जो साइड बार लेआउट है हर जगह पे आप नो साइड बार कर दो अभी के लिए, ताकि वो विजिट्स हट जाए जिसकी हमें ज़रूरत नहीं है, ओके। तो मैं यहाँ पे करूँगा नो साइड बार। अभी नज़र आ रहा है हमारा ब्लॉग पोस्ट कुछ इस तरीके से दिखाई देगा once it will be updated. तो let's finish it up and see कि कैसा दिखाई देता है, ओके। तो हमने इसको पब्लिश किया। नाउ लेट्स गो बैक और इस पेज को हम रिफ्रेश करके देखेंगे जो हमारा कस्टमाइज पेज था। नाउ सी कि यहाँ पर ब्लॉग का डिज़ाइन कैसा है। तो अभी के लिए ये आ गया है होम पेज, यहाँ पर ये आ गया है। अभी के लिए यहाँ पे टाइटल मिसिंग है, हो सकता है हमने थ्री और फोर, हमें फाइव यूज़ करना होगा या फिर इसका अलाइनमेंट चेंज करना होगा, क्योंकि अभी के लिए यहाँ पे सिर्फ फोर है, ओके। यहाँ पे फोर, यहाँ पे फोर डिस्प्ले है, लेकिन प्रॉपरली अलाइन नहीं है। तो अब की बार हम जाएंगे and let's add up here more, little more, okay. तो मान लो कि हम यहाँ पे क्वेरी लूप में जाते हैं, चार की बजाय यहाँ पर कर देते हैं पाँच, ओके। तो जिससे फाइव इमेजेस यहाँ पर डिस्प्ले होगी। सिमिलरली इसको भी इंक्रीज करेंगे क्वेरी लूप में जाके ताकि ये फाइव डिस्प्ले हो यहाँ पे, ओके। नाउ इट्स फाइव. और अब की बार ये जो स्पेसिंग है या फिर साइज है इसको हम थोड़ा चेंज करेंगे। तो इस वाले सेक्शन के लिए हम यहाँ पर पोस्ट टाइटल ये और ग्रिड और ये जो पोस्ट का जो टाइटल है विच इज़ दिस एरिया, इसकी विड्थ तो हमने हंड्रेड परसेंट रखी है, बट मेक श्योर करें कि इसकी जो अलाइनमेंट है इन शॉर्ट, यहाँ पर अगर आप देखें स्पेसिंग है, स्पेसिंग को हम थोड़ा कम कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पर जाऊँ, टाइटल में जाता हूँ, टाइटल में जाने के बाद मैं इसका स्पेसिंग अगर मुझे कम करना है तो मैं स्पेसिंग में आऊँगा और यहाँ पे जो पैडिंग है, ये जो पैडिंग और मार्जिन जो आपको दिख रहा है उसमें आपको थोड़ा चेंजेस करना होगा। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, ये जो आपको 15 दिख रहा है उसको आप घटा करके 5 कर सकते हैं, राइट। तो इससे ये लिटिल बिट अलाइंड हो गया। सिमिलरली इसकी जो फ़ॉन्ट साइज़ है, यहाँ पे जो पोस्ट डेट है उसकी फ़ॉन्ट साइज़ को हम कम कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं जाता हूँ विच इज़ 20 अभी के लिए, तो मैं इसको कर सकता हूँ 16, ओके। सिमिलरली ये जो टाइटल है इसको मैं रिड्यूस कर सकता हूँ रफली 14, ओके, या फिर 15।
ओके, तो कुछ इस तरीके से हमने अलाइन किया है। Now it is all about कि भाई हम कितना स्पेसिंग दे क्या नहीं दे। ओके, तो मैं फिर से अभी वापस जाऊंगा ग्रिड के ऑप्शन में और पोस्ट टाइटल पे, एंड अब की बार जाएंगे और हम यहाँ पर जा कर के फिर से अभी थोड़ा बहुत स्पेसिंग देंगे जिससे कि वो नीचे की तरफ थोड़ा आ जाए। तो चलिए यहाँ पर जाते हैं विच इज़ स्पेसिंग एरिया. तो इसके लिए अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर स्पेसिंग बढ़ा दें which is like this one, या फिर मैं कहूँ कि 16 के आसपास, तो I believe this is bit align. Okay, और इसके बाद हम इस ग्रिड पे जाके थोड़ा इमेजेस का साइज जो है उसको थोड़ा सा चेंज कर देंगे। ऐसे स्पेसिंग के अंदर अभी जो 10 दिख रहा है उसको हम 5 में कन्वर्ट कर दें तो little bit align. So now this time looks better. यहाँ पर इमेजेस और क्लोजली इक्वल टू उसका डिस्क्रिप्शन है, कोई चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके जा सकता है। और हर एलिमेंट को क्लिकेबल अगर आपको बनाना है तो इमेज को सेलेक्ट करो, वापस से यहाँ पर आ जाओ डायनेमिक डेटा पे, एंड then link source के अंदर आप सिंगल पोस्ट को कनेक्ट कर दो तो इमेज कनेक्ट हो गया। सिमिलरली पोस्ट के टाइटल को आपको कनेक्ट करना है, फिर से लिंक सोर्स में पोस्ट टाइटल को इनेबल कर दो, यहाँ पर आके करंट पोस्ट और यहाँ पर आप जा करके फीचर्ड इमेज जो भी है हमारा पोस्ट का जो टाइटल है यू कैन कनेक्ट, ये तो सोर्स है बट अल्टीमेटली आप यहाँ पर आकर के लिंक सोर्स में जाकर के आप पोस्ट के डेटा को कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो कुछ इस तरीके से इस लिंक को अगर आपको क्लिकेबल बनाना है तो मेक श्योर आप पोस्ट के टाइटल को क्लिक करें, फिर से यहाँ पर आ जाए टाइटल के अंदर लिंक सोर्स के अंदर यहाँ पर आप आएंगे सिंगल पोस्ट के साथ इसको कनेक्ट करेंगे and these are clickable link. Okay, similarly button भी क्लिकेबल है और कुछ इस तरीके से हमने पेज को डिजाइन किया है। नाउ रिफ्रेश दिस, आपको नजर आएगा these are properly align. Okay, तो यहाँ पर आ रहा है 1 2 3 4 और 5 and 1 2 3 4 5। Obviously alignment little bit आपको चेंज दिखाई देगा बिकॉज जैसे इसका कंटेनर का वेट चेंज होगा you will see little different. Okay, तो अभी के लिए let's go with this part. Okay, save data. तो इससे हमारा टॉप मोस्ट एरिया रेडी है। नाउ इसके नीचे हमें क्या दिखाना है, हमारी साइट के लेटेस्ट ब्लॉग पोस्ट। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ऐड करेंगे कंटेनर, जो कि हमारी बेसिक चीज़ है। उसी कंटेनर के अंदर प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे और उसके अंदर हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ एक view and that view is a query loop. तो हम क्वेरी लूप को सेलेक्ट करेंगे और अब की बार हम रेडीमेड टेम्पलेट यूज करेंगे, two column and featured image. जैसे आप इसको यूज करेंगे ऑटोमेटिकली हमारी वेबसाइट का सारा का सारा ब्लॉग पोस्ट आ चुका है। वेल, इसको अब कस्टमाइज कैसे करना है, अगर आप देखेंगे जैसा हम ऑलरेडी कर चुके हैं तो आप यहाँ पर आएंगे पोस्ट में, यहाँ पर अभी रेडीमेड आपको दिख रहा है इमेज पोस्ट। लास्ट टाइम हमने सब वन बाय वन पिक किया था जरूरत के हिसाब से। तो सबसे पहले जाते हैं हम यहाँ पे विच इज पोस्ट का टाइटल। तो आप पोस्ट के टाइटल पे क्लिक करो, आपको ये सारे ऑप्शंस जैसा हमें दिखाई दे रहे थे। Now make sure you make changes. तो इंस्टेड ऑफ 30 अगर हमें रखना है 20, यू मेक इट 20। इसकी साइज को बोल्ड करना है, आप बोल्ड कर दो। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज, जो भी एक में आप चेंजेस करेंगे वो सब में रिफ्लेक्ट होगा। तो आपको यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है। Now let's go to this feature image. जैसे मैं फीचर इमेज पे जाता हूँ एंड अगर हमें बॉर्डर क्रिएट करना है, make sure you come to this border और सबके अंदर फाइव फाइव पिक्सल का बॉर्डर दे दो तो आपको चारों तरफ एक बॉर्डर लेयर दिखाई देगी जैसी आपको चाहिए। तो एग्जांपल के लिए मैं 3 3 3 3 और इसका कलर जो भी आपको रखना है, लेट्स टेक एन एग्जांपल, आपको ये वाला रखना है। Make sure you choose same, आप हर जगह इसको कॉपी कर दो। ओके, तो यहाँ पे भी कॉपी, तो उसके चारों तरफ इस तरीके का बॉर्डर क्रिएट हो जाएगा एंड सेव ड्राफ्ट। तो ऐसा हमने यहाँ पे इमेज क्रिएट किया। नाउ ये बहुत ज़्यादा लेंदी है, आप यहाँ पर पोस्ट डेट की बजाय पोस्ट एक्सर्प्ट पे चले जाएं तो आप डायरेक्टली यहीं पर आएंगे और make sure default more link को आप डिसेबल कर सकते हैं, एक्सेप्ट को घटा करके आप 20 कर सकते हैं and this is how it look like. अभी बटन मिसिंग है, हम क्या करेंगे, सेम चीज़ आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ पर आएंगे आप यहाँ पर चूज करें बटन और ये बटन यूज़ करना है जो कि generateblock का है। जैसे आप इसको यूज़ करते हैं आपको यहाँ पे बटन इनेबल हो गया, enable dynamic data, current post, source में रहेगा आपका, सोर्स को छोड़ना, आपको लिंक किसके साथ करना है, यहाँ पर आकर के आप कर दे सिंगल पोस्ट, तो इसी पोस्ट के लिंक के साथ वो ऐड हो जाएगा। इसी बटन को फर्दर कस्टमाइज कर सकते हो, कैसे, सेम चीज़ यहाँ पर, इसका कलर जो भी है अभी ये वाला है, इसका टेक्स्ट जो इसके अंदर वाइट है, सिमिलरली इसके अराउंड बैकग्राउंड आपको ऐड करना है, बॉर्डर ऐड करना है, आप ये कर सकते हैं। साइज में आपको चेंज करना है, वेट साइज बटन की, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए अगर मैं इसकी बजाय अगर मैं परसेंटेज में लिखता हूँ, मान लो कि इसके वेट हंड्रेड में कर देता हूँ तो this will be like this, या फिर मैं करता हूँ फोर्टी के आसपास, थर्टी के आसपास, ओके, या फिर हंड्रेड के आसपास। So it is just customization feature जैसा आपको करना है। Now this looks better, right. Now अगर आपको लगता है कि मुझे दो की बजाय तीन ब्लॉग पोस्ट एक रो में दिखाना है तो आप वापस यहाँ पर आएंगे, जैसे हमने सिंगल पोस्ट कंटेनर है तो आप यहाँ पे पोस्ट के टेम्पलेट में आएंगे एंड मेक श्योर आप 55 की बजाय 50 की बजाय 33 कर दें, तो तीन थर्टी थ्री का गैप जब क्रिएट होगा तो अल्टीमेटली आपको नजर आ रहा है तीन ब्लॉग पोस्ट एक लाइन के अंदर एक क्यू के अंदर आ गए। मैं सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करूंगा, now will see कि हमारा ब्लॉग पोस्ट कैसा दिखाई देता है, I mean the page कैसा दिखाई देता है। तो ये अभी हमने क्रिएट किया, नीचे की तरफ आपको दिख रहा है सारे के सारे ब्लॉग पोस्ट दिख गए हैं। इस नंबर्स को आपको कम करना है, अभी के लिए यहाँ पे नाइन दिख रहे हैं। अगर आपको कम ज़्यादा करना है आप डायरेक्टली क्वेरी लूप पे आए और ये जो नंबर टेन है इसको घटा करके आप नाइन कर सकते हैं या फिर नाइन के बजाय सिक्स कर सकते हैं। तो सिर्फ आपको टू रोज दिखाई देगी इंस्टेड ऑफ थ्री। तो एग्जाम्पल के लिए थ्री यहाँ पे एंड थ्री यहाँ पे and then after end it, right, क्योंकि हमने छः डिसाइड किया। तो लाइक वाइज आप यहाँ पे इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। अभी आपको परफेक्टली दिख रहा है। अब ये इमेज थोड़ा अलाइन नहीं है, one two three four five and this one is one two three four five, तो वही है, हमें स्पेसिंग क्रिएट करना होगा। Let's finish it up, क्योंकि यहाँ पे व्यू के अंदर हमें सही दिख रहा है बट वहाँ पे नहीं दिख रहा है, that means कि डेफिनेटली कुछ चैलेंज है। तो let's see कि इसको कैसे कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं कुछ टेम्प्रेरी चेंजेस करके देखता हूँ। Let's see कि मैं पोस्ट के टाइटल के अंदर या फिर डेट हम एज it is रहने देते हैं, पोस्ट का टाइटल ले लेते हैं और उसके स्पेसिंग में नीचे जाके कुछ मार्जिन they देता है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं थर्टी का मार्जिन देता हूँ। ओके, now save draft, और अब की बार अगर हम जा करके देखें तो होपफुली ये थोड़ा नीचे खिसक गया होगा क्योंकि हमने नीचे की तरफ एक स्पेसिंग दिया है। तो let's see ये थोड़ा नीचे की तरफ आया कि नहीं आया, तो लिटिल बिट आया है but still not perfectly fine. Okay, तो ओके now let's see कि थोड़ा सा ये जो इमेज का जो ग्रेड है, I will not go in detail for time being क्योंकि it will be lengthy video, but you understood the concept, right. यहाँ पर आकर के पोस्ट के टाइटल में हम कंटेनर पे जाएंगे एंड then after ये जो इमेज है, let's see कि इस इमेज का जो मार्जिन है वो हम टॉप में या फिर यहाँ पे मैं करता हूँ मैं टेन के आसपास। Okay, this is the first one, तो ये मैं सेलेक्ट करता हूँ and then after let's say कि ये ट्वेंटी का जो मार्जिन है उसको हम कर देते हैं फोर्टीन के आसपास, तो होपफुली चीज़ें अलाइन हो जाएगी, या फिर टेन के आसपास। ओके, क्योंकि व्यू के अंदर डिफरेंट दिख रहा है लेकिन रियल टाइम में थीम के लेयर के हिसाब से लिटिल डिफरेंट दिख रहा है, बट स्टिल गुड। ओके, तो जैसे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो थोड़ा बहुत अलाइन है, still we need it some changes, तो मैं इसको हटा ही देता हूँ। लेट्स सी कि अब ये अलाइन हुआ है कि नहीं हुआ। Cool, so at least little bit better. Okay, पहले से तो बेटर है। और इसको हम थोड़ा सा अलाइन और कर सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ और इसके नीचे का जो स्पेसिंग है विच इज़ टाइटल का spacing, and then let's go and give here some sort of a margin. Thirty की बजाय मैं देता हूँ थर्टी फाइव, थोड़ा सा नीचे स्लाइड, ओके, ताकि वो थोड़ा सा अलाइन हो जाए। And also see, okay, well perfectly fine. Okay, तो यहाँ पर हमने इस ब्लॉग का होम पेज कुछ ऐसा डिजाइन किया है, यहाँ पर लेटेस्ट ब्लॉग पोस्ट सब कुछ रेडी है। अभी हमें क्या करना है, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर ये जो Blogging होम पेज उसको डिसेबल करना है। तो उसके लिए आप जो पेज डिजाइन कर रहे हैं मेक श्योर आप इसको सेव ड्राफ्ट करके एक बार यहाँ पर पेज पे सेक्शन पे आए, नीचे की तरफ आना है आपको, लेआउट में जो आपको दिख रहा है साइड बार आपको नो साइड बार कर देना है, जिससे कि वो हम ऑलरेडी रिमूव कर चुके हैं, लेकिन यहाँ से आप इंडिविजुअल पेज के लिए कर सकते हैं। फुटर विजिट में अगर आपको लगाना है तो डेफिनेटली आप लगाएंगे, विच इज़ अल्टीमेटली मैं आपको बताऊंगा कैसे लगाना है। बट कंटेनर का साइज है, आप इसको कंटेंट करके रखें ताकि एग्जैक्टली उस एरिया में रहे, फुल विड्थ में पूरा एरिया कवर करेगा। और कंटेंट के टाइटल को आपको डिसेबल करके सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करना है। नाउ सी, कंटेंट का मतलब ये इस एरिया के अंदर रहेगा, ये वाला सेक्शन Blogging होम पेज दिखाई नहीं देगा। तो let's refresh it and see हमारी साइट में क्या चेंजेस आए। तो कुछ इस तरीके से हमने पेज को डिजाइन किया है, ओके, और ये हमारी साइट का पेज दिख रहा है। लेकिन अभी के लिए अगर आप होम साइट पे जाएंगे तो आपकी साइट का होम पेज अभी भी ये वाला है, which is not the one which you have created, right. तो हमें क्या करना है, जो हमने डिजाइन किया है वो वहां पर डिस्प्ले करना है। और वो कैसा डिस्प्ले होगा, क्वाइट सिंपल, आपको फटाफट से ये वाला पेज को पहले पब्लिश करना है। तो इसको पब्लिश कर दो, एक बार पेज लाइव हो गया, राइट। लाइव होने के बाद में आप पेज को देख पाएंगे कैसा वो पेज दिखता है, which is like this. But ये पेज तो कहीं अंदर जाके कहीं है, ओके। हमें करना है कि कभी कोई होम पेज पे क्लिक करे पेज दिखाई दे, तो वो कैसा आएगा, तो उसके लिए आपको थीम के कस्टमाइजेशन सेक्शन पे जाना है। और वो कैसे जाएंगे, एग्जाम्पल के लिए आपको थीम के कस्टमाइज पे क्लिक करना है, तो आप उसके कस्टमाइजर पे आ जाएंगे, या फिर आपकी wordpress की बैकएंड के अंदर अपीयरेंस में कस्टमाइज, जहां पे हमने नो साइड बार किया था वहां पे जाना है। फिर आपको होम पेज का सेटिंग दिख रहा है, यहाँ पर स्टैटिक पेज चूज करना और होम पेज के अंदर आपको जो भी हमने पेज डिजाइन किया है, which is a Blogging home page, जो कि अभी हमने डिजाइन किया, राइट। तो ये वाला पेज आपको होम पेज पे दिखाना है। मेक श्योर आप इसको पब्लिश करें। नाउ सी, अगर आपकी बार कोई भी आपकी वेबसाइट के डोमेन को क्लिक करेगा तो उसको ये पेज दिखाई देगा, ना कि वो। इवन दो कोई होम पेज पे क्लिक करेगा तो ये होम पेज है वो यहाँ पे दिखाई देगा, बट अभी के लिए जो भी साइट पे आएगा यहाँ पे अब इस मेन्यू को थोड़ा सा कस्टमाइज कर देते हैं। कैसे करना है, obviously you will go back, आपको इसको क्रॉस आइकन पे क्लिक करना है, then it will take you back to the dashboard. Okay, तो मैं यहाँ से WordPress के डैशबोर्ड पे जाऊँगा एंड now जो मेन्यूज के अंदर ऑप्शन है उसको हम चेंज करेंगे। तो आपको अपीयरेंस में जाना है, यहाँ पर दिखाई देगा मेन्यूज। ओके, ऑब्वियसली आपकी साइट पर ऑलरेडी मेन्यूज ठीक होंगे, लेकिन ये डमी साइट में नहीं है तो मैं इसको करेक्ट करता हूँ। तो अभी के लिए सारे बहुत सारे सेक्शंस है, ब्लॉग है, कॉन्टैक्ट है, ये है। तो हम होम पेज के अंदर ये जो सेक्शन है इसको हम रिमूव कर देंगे। ओके, और यहाँ पर लगा देंगे जो भी हमारी वेबसाइट का मोस्ट रिसेंट नहीं, हम व्यू ऑल पे जाएंगे और यहाँ पर ये जो होम है, if you want you can add it, otherwise जो हमने डिज़ाइन किया वो है एक पेज और वो पेज है ये वाला। तो इस पेज को आप डिज़ाइन कर सकते हैं ऐड टू मेन्यू में, जिससे कि ये ऐसा कुछ दिखाई देगा और इसको यहाँ पर डाल देंगे और इसका नाम बदल के रख सकते हो आप। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं इसी को नाम दे देता हूँ होम। ओके, तो ये हमारा पड़ गया home page. Okay, similarly about का है, इंश्योरेंस है और इसके अंदर एक कैटेगरी बनाई हुई है, our team, contact और ये सारा है। सेम मेन्यू पे क्लिक करूंगा और इसी को मैं बना दूंगा प्राइमरी मेन्यू। ओके, तो इसी को मैं बना दूंगा प्राइमरी मेन्यू, सेम मेन्यू पे click and now let's see कि हमारे साइट पे क्या चेंजेस आता है। Okay, so let me refresh this website which is I believe हमारी साइट ये वाली है, तो मैं इसको रिफ्रेश करूंगा। आपकी बार आपको मेन्यू में दिख रहा है home, about us, insurance, our team, blog और कॉन्टैक्ट अस। अगर आप होम पे क्लिक करेंगे अल्टीमेटली आप होम वाले पेज पे यही आपको दिखाई देगा जो कि अभी हमने कस्टमाइज किया। ऑब्वियसली ये जो लिंक्स है इसको आपको क्लिकेबल नहीं करना है, you can make changes, okay, जैसा आपको करना है। ओके, तो अब की बार अगर आप वेबसाइट पे जाके देखेंगे तो ये जो होम पेज पे हमारा जो पेज है वो आइडियली लैंडिंग पेज पे आपको दिख रहा है। That is the page जिसको हमने एज अ ब्लॉग की तरह कस्टमाइज किया है, कंप्लीटली डिजाइन किया है, वो आपको यहाँ पर दिख रहा है। सिमिलरली ये सारे मेन्यूज के ऑप्शन जो अलग अलग अपडेटेड है वो मेन्यूज हैं। रिमेंबर स्टिल होम के अंदर अगर मैं जाके देख रहा हूँ तो वो डिफरेंट पेज मुझे दिख रहा है क्योंकि that is a different customization. तो उसके लिए हमें क्या करना है, वापस से मेन्यू कस्टमाइजेशन पे जाना है और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है बहुत सारे पेजेस है। एक है Blogging का होम पेज, दूसरा है होम और तीसरा है ब्लॉग। और सिमिलरली अगर आप यहाँ पर जाके देखेंगे मोस्ट रिसेंट के अंदर अगर मैं इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ, let's see और क्या क्या मेन्यूज के ऑप्शन है। तो यहाँ पर अलग अलग टाइप के मेन्यूज क्रिएटेड है। तो जब भी आप मेन्यू के सेक्शन में आएंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये वो चीज़ें वहाँ पे मैंने डमी इंपोर्ट किया था तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे थे, लेकिन अभी के लिए अगर आप यहाँ पर देखते हैं ये सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं, तो आपको इनको एज is करना है। अगर इसमें कोई चेंजेस करना है आप इसको यहाँ पर रख सकते हैं, यहाँ पर रख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मुझे इसकी जरूरत नहीं है ब्लॉग की, या फिर अगर ब्लॉग की जरूरत है तो I will add it up, but अभी के लिए मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैं इसको रिमूव कर दूंगा। एंड that is how इसको आपको प्राइमरी मेन्यू पर सेलेक्ट करके सेम मेन्यू पे क्लिक करना है। अब की बार जैसे आप इसको क्लिक करेंगे, अगर अब की बार हम वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको नजर आएगा वो पुराने जितने भी बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस आपको मेन्यू में दिख रहे थे वो सारे हट गए हैं और हमारी साइट का लुक एंड फील कुछ ऐसा आ गया है। जब भी कोई बंदा होम पेज पे आएगा या फिर आपकी साइट को ब्राउज करेगा, डायरेक्टली वो इस वाले पेज पे आएगा जो कि हमने डिजाइन किया है। इवन ये सारी लिंक क्लिकेबल है, अगर उसको क्लिक करेगा, बटन को क्लिक करेगा तो उस पर्टिकुलर ब्लॉग पोस्ट पे जाएगा। ऑब्वियसली ये ब्लॉग पोस्ट कस्टमाइजेशन का पार्ट है, that's a different one.
हमने सिर्फ होम पेज को कस्टमाइज किया है, तो ये कुछ ऐसा डिजाइन करेगा। अगर कोई इसको क्लिक करेगा फिर से ब्लॉग पोस्ट पे आएगा, कुछ इस तरीके से। ओके, सो नाउ इस तरीके से आप एक पर्टिकुलर होम पेज को डिजाइन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से जैसे आप उस पेज को एज एन होम पेज की तरह कस्टमाइज के अंदर जाकर के थीम के अंदर सेटअप करते हैं तो आपको पर्टिकुलर डोमेन पे आपकी वेबसाइट का होम पेज कुछ ऐसा दिखाई देगा जब भी यूजर इस साइट पे आएगा। रिमेंबर, अभी भी ये जो मेन्यूज जो हमने अभी चेंजेस किए हैं अल्टीमेटली वो मेन्यूज यहाँ पर डिस्प्ले होंगे, लेकिन अगर आप इन मेन्यूज में कुछ एडिशन सब्सट्रैक्शन करना चाहते हैं, कुछ नया फीचर ऐड करना चाहते हैं, नई लिंक ऐड करना चाहते हैं, मेक श्योर आप उसको डायरेक्टली यहाँ पर जाके ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर कोई डिफरेंट टाइप का सेक्शन एडेड हो, जब भी कोई इसको क्लिक करे उससे, क्योंकि अभी होम के नाम से एक ऑलरेडी पेजेस डिजाइन है तो हम इसको पहले ट्रैश में डालेंगे। एग्जाम्पल के लिए ये जो पेज है उसको मैं ट्रैश में डालता हूँ, अल्टीमेटली पेज एग्जिस्ट नहीं करता है क्योंकि ये ऑलरेडी बनाया हुआ होम के नाम से। ओके, नाउ इसको रिमूव करने के बाद मान लीजिए कि हमें कुछ ऐड करना है जो कि हमारी वेबसाइट पे एज अ होम की तरह रहे, लेकिन जब भी कोई यूजर क्लिक करे तो ब्लॉग पे जाए। वो कैसे करेंगे, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पे होम पेज सेटिंग के अंदर। तो ऑलरेडी हम Blogging होम पेज को सेलेक्ट कर ही चुके हैं, एक स्टैटिक पेज, लेकिन आपकी बार हम जाएंगे वो करेंगे थीम को कस्टमाइज। तो अपीयर में जाना है, मेन्यू के अंदर जाना है, मेन्यू के अंदर जाना है और अब की बार आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, व्यू ऑल पे जाना है और ये जो Blogging का जो फ्रंट पेज है उसको ऐड टू मेन्यू पे क्लिक करना है और अब की बार इसको नाम आप बदल सकते हैं समथिंग लाइक होम, और ये जो नाम आप बदलेंगे इसके बाद इसको सेव मेन्यू पे क्लिक करना है। Let's see अगर ये सेव हो रहा है that means कि हमारी साइट पे एक होम के नाम से आइकन ऐड हो चुका है। और जैसे आपकी बार मैं रिफ्रेश करूंगा आपको नजर आएगा कि ये वाला पेज जब भी मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारी साइट का वही पेज दिख रहा है, लेकिन आपकी बार अगर आप होम पे भी क्लिक करेंगे तो अल्टीमेटली आप सेम पेज पे रहेंगे। तो मेक श्योर होम के नाम से दूसरा पेज ना हो, अदरवाइज कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा। तो कुछ इस तरीके से आप सिंपली फ्री ऑफ कॉस्ट में सारा कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। क्वाइट सिंपल है, लिटिल बिट अलाइनमेंट आपको करना होगा, लेकिन जैसे भी थीम जैसा भी पेजेस आपको डिजाइन करना कर सकते हैं। द इंटरेस्टिंग पार्ट, ये फास्टेस्ट है एज कंपेयर टू आप कोई एडिशनल प्लगइन यूज करें। लेकिन आप जानना चाहते हैं कैसे wordpress में जीरो से हीरो बनाया जाए तो मेक श्योर आप इस वीडियो को अभी जाके देख लें।